हे दोस्तों, मैं Chirag एक और वीडियो के साथ। तो आज हम देख रहे हैं सैलरीज का फोर्थ पार्ट। इसमें देखिए हम चार टॉपिक देखेंगे। सबसे पहला देख रहे हैं Retrenchment कंपनसेशन, फिर देखेंगे VRS voluntary retirement scheme से रिलेटेड कंपनसेशन का पार्ट और उसका एक एग्जांपल भी कवर कर लेंगे, ठीक है। फिर आएगा थर्ड नंबर का एन्युटी का पार्ट और फोर्थ आएगा profit in lieu of salary, ठीक है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं Retrenchment कंपनसेशन से। देखिए Retrenchment मीन्स हिंदी में क्या होता है, छटनी। चटनी की बात नहीं कर रहा, छटनी, ठीक है, याद रखना। इसी बात पे एक मेरे को कहावत याद आ गई मेरी कही हुई, जैसे बनती है धनिया की चटनी वैसे ही होती है एम्प्लॉय की छटनी। देखिए छटनी का मतलब क्या हो गया कि श्रमिकों की संख्या में कमी करना। जो एम्प्लॉयज़ हैं, लेबरर हैं, कुछ भी बोलिए, उनके नंबर्स को रिड्यूस कर रहे हैं धीरे धीरे करके। अब आपको पता है कि जो भी सर्विस कॉन्ट्रैक्ट है, अगर आप वो कैंसिल करोगे, यानी एम्प्लॉयर क्या करेगा, अगर सर्विस कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल करेगा एम्प्लॉयज़ के, तो एम्प्लॉयज़ को क्या करेंगे, बदले में हम क्या देंगे, यानी एम्प्लॉयर क्या देगा, कंपनसेशन देगा किसको, एम्प्लॉयज़ को। अब वो कंपनसेशन फुली टैक्सेबल नहीं होता, उसमें से कुछ पार्ट क्या हो जाता है, एग्जाम्प्ट हो जाता है। अब देखिए एग्जाम्प्ट पार्ट जो दे रखा है वो ये दे रखा है कि तीनों में से जो कम है वो एग्जाम्पशन का पार्ट होगा, वो टैक्स फ्री होगा, वो लेस हो जाएगा, और बाकी जो पार्ट है वो टैक्सेबल हो जाएगा। अब देखिए बाकी सारे जो कंपनसेशन आप देखोगे जनरली वो टैक्सेबल होते हैं फुली, लेकिन ये Retrenchment compensation, voluntary retirement scheme वाला कंपनसेशन, उसमें कुछ एग्जाम्पशन का पार्ट आ जाता है। इसी तरीके से याद रखना, मैंने Retrenchment में क्या बोल दिया कि एम्प्लॉयज़ की संख्या में कमी कर रहे हैं, छटनी कर रहे हैं, उनके कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कर रहे हैं। इसी तरीके से कभी-कभी क्या होता है, एम्प्लॉयर का बिजनेस ही बंद हो जाता है। तो इसका मतलब क्या हुआ, जो सारे एम्प्लॉय है वो अनएम्प्लॉयड हो जाते हैं। तो उस केस में उन्हें कंपनसेशन दिया जाता है। मान के चलिए कंपनसेशन इंडस्ट्री ने दे दिया उन्हें, तो वो क्या कहलाएगा, इसी वाले पार्ट में आएगा, Retrenchment वाले पार्ट में ही आएगा, वो अलग से नहीं कहलाएगा, वो फुली टैक्सेबल नहीं होगा, उसमें भी एग्जाम्पशन का पार्ट एप्लीकेबल होगा। ये मैंने नीचे थ्योरी में लिखवाया हुआ है, आपको पता चल जाएगा। तो देखिए क्या बोला टैक्स ट्रीटमेंट में, section 10 sub section ten B, any compensation received by a worker at the time of retrenchment is exempted to the extent of minimum of the following, ठीक है। इसके अलावा और भी पॉइंट है वो नीचे कवर कर लेंगे, लेकिन अभी तो यही देख रहे हैं। तो यहाँ पे तीन पॉइंट दे रखे हैं, क्या बोल रखा है, minimum of the following least, ठीक है, actual amount received 5 lakh rupees, और सी क्या दे रखा है, an amount calculated in accordance with the provisions of section 25 F subsection B of industrial dispute act 1947। देखिए क्या बोल रहा है, इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट 1947 के जो सेक्शन है 25 एफ सबसेक्शन बी, इसके अकॉर्डिंग जो अमाउंट कैलकुलेट किया गया। अब ये ब्रैकेट में भी दे रखा है और मैंने अदर वर्ड्स में भी आपको बता दिया, जिससे आपको दिक्कत नहीं होगी कभी। देखिए क्या बोल रहा है, सबसे पहले देखते हैं ब्रैकेट में क्या बोल रहा है। Under the said act a workman is entitled to retrenchment compensation equivalent to 15 days average pay for every completed year of service और any part thereof in excess of 6 month. अब देखिए ये जनरली जो पार्ट है in excess of 6 month, ये आपने पेमेंट ऑफ ग्रेचुटी एक्ट वाले पार्ट में भी देखा था कि अगर मोर देन 6 मंथ होंगे तभी जाके क्या होगा, कंप्लीटेड ईयर मानेंगे। जैसे मान के चलिए कि अगर आपने Twelve years seven month service दी, ट्वेल्व ईयर्स सेवन मंथ, तो वो थर्टीन ईयर्स हो जाएंगे। अगर आपने twelve years six month service दी तो वो ट्वेल्व ईयर्स ही रहेंगे। Twelve years five month service दी तो ट्वेल्व ईयर्स ही रहेंगे। इसका मतलब अगर सिक्स मंथ रहते हैं तो वो नहीं लिए जाएंगे, लेकिन उससे ज़्यादा होते हैं six month, fifteen days, ten days, seven month, तो तब क्या होगा, अगला ईयर भी ले लिया जाएगा। ठीक है, आपको ये पता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये बोल रहा है in other words fifteen days average pay into length of service. Length of service मतलब क्या हो गया, वही कंप्लीटेड ईयर ऑफ सर्विस, जिसमें क्या करोगे मोर देन हाफ ईयर को क्या करोगे, एक साल ट्रीट कर लोगे। तो ट्वेल्व ईयर सेवन मंथ उसको हम थर्टीन ईयर बोल देंगे। अगर fifteen year seven month eight month हो तो सिक्सटीन ईयर बोल देंगे। इस तरीके से ले लेंगे। अब देखिए एवरेज पे का मतलब क्या होता है, यहाँ पर ये बोल रहा है कि अगर कोई लेबरर या एम्प्लॉय वो मंथली बेसिस पे क्या करता है, वेजेस उठाता है या सैलरी जो भी है वो उठाता है, यानी कह रहा है in case of monthly paid workman, तो उस केस में क्या लेंगे, थ्री कंप्लीट कैलेंडर मंथ्स लेंगे। अब देखिए एवरेज कैसे निकलता है, मैं आपको एग्जांपल बता देता हूँ। मान के चलिए कि कोई एम्प्लॉय है, उसको अक्टूबर में रिट्रेंच कर दिया गया, यानी हटा दिया गया। ठीक है, retrenchment वाला पार्ट याद रखना कि रिट्रेंच कर दिया गया यानी उसका कॉन्ट्रैक्ट क्या कर दिया, कैंसिल कर दिया गया। तो उससे पहले कौन सा मंथ आता है, सितंबर का। उससे पहले क्या आता है, अगस्त का, और उससे पहले क्या आता है, जुलाई। तो जुलाई, अगस्त, सितंबर, ये तीनों मंथ की जो भी उसकी सैलरी होगी, मान के चलिए कि जुलाई में उसको फाइव थाउजेंड मिलते थे, लेकिन अगस्त से उसके बढ़ गए थे वन थाउजेंड, तो सिक्स थाउजेंड और सिक्स थाउजेंड सितंबर के। तो अक्टूबर में उसको हटा दिया गया, उससे पहले के तीन मंथ में क्या हुआ, six plus six plus five, ठीक है, कितने हो गए, सेवनटीन थाउजेंड हो गए। ठीक है, अब ये बोल रहा है सेवनटीन थाउजेंड को थ्री से डिवाइड मत करना, आपको एवरेज पे जो निकालनी है वो फिफ्टीन डेज की निकालनी है, तो आपको फिफ्टीन डेज को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। किसके हिसाब से, जब आपको पर डे की सैलरी पता होगी तो पर डे के लिए क्या करना पड़ेगा, आपको तीन मंथ का टोटल देखना पड़ेगा कि टोटल डेज कितने होते हैं। तो जुलाई में थर्टी वन डेज होते हैं, अगस्त में थर्टी वन होते हैं और सितंबर सितंबर में थर्टी डेज होते हैं। तो टोटल मिला के कितने हो गए, नाइन्टी टू डेज। तो जैसे आप सेवनटीन थाउजेंड की सैलरी में क्या करोगे, डिवाइड बाय 92 करोगे, सेवनटीन थाउजेंड की सैलरी में डिवाइड बाय 92 करोगे तो पर डे की सैलरी निकल के आ जाएगी या पर डे की वेजेस निकल के आ जाएगी। और जैसे ही 15 से मल्टीप्लाई करोगे तो 15 डेज का एवरेज पे निकल के आ जाएगा। और उसको क्या करोगे, कंप्लीटेड ईयर ऑफ सर्विस, जैसे आपने 15 ईयर्स काम किया उससे मल्टीप्लाई कर दोगे। तो जो ये पार्ट है ये एक साल का है कि एक साल के दौरान 15 दिन की एवरेज सैलरी क्या बनती है। अगर एक कंप्लीटेड ईयर आप काम करते हो तो 15 डेज़ की एवरेज सैलरी क्या बनती है, तो वो कैसे बनेगी, पिछले तीन महीने के बेसिस पे अगर आपको मंथली पे मिलता है, अगर आपको वीकली पे मिलता है तो जिस हफ्ते में आपको क्या करा, रिट्रेंच किया गया, उससे पहले के चार हफ्ते उसकी सैलरी देख लो। यानी आप ये एग्जांपल कवर कर सकते हैं, कोई सा भी कवर कर लीजिए। जैसे देखिए आपको पता है कि जिस हफ्ते रिटायर हुए, यानी सॉरी रिटायर बोल रहा हूँ, जिस हफ्ते रिट्रेंच हुए यानी छटनी हो गई, उससे पहले के चार हफ्ते में आपकी सैलरी क्या थी, वेजेस क्या थी, उसके हिसाब से आपका कंपनसेशन का फिफ्टीन डेज़ का एवरेज पे देखा जाएगा। तो मान के चलिए उससे पहले के चार हफ्ते में आपकी क्या थी, सेवन हंड्रेड पर वीक की आपकी वेजेस थी।
तो सेवन हंड्रेड इंटू फोर, इसका मतलब क्या हुआ, ट्वेंटी एट हंड्रेड उस चार हफ्तों की वेजेस थी। और आपको पता है कि चार हफ्तों में कितने दिन होते हैं, ट्वेंटी एट डेज होते हैं। तो जैसे ही डिवाइड किया तो हंड्रेड रुपीज़ पर डे आ गया, और उसको जैसे ही मल्टीप्लाई करोगे फिफ्टीन से तो फिफ्टीन हंड्रेड आ जाएगा। तो इसका मतलब उस पर्टिकुलर एक साल यानी कंप्लीटेड ईयर की जो भी फिफ्टीन डेज़ की एवरेज पे है वो फिफ्टीन हंड्रेड हो जाएगी, hundred rupees per day into fifteen. फिर आपको पता है कि अगर फिफ्टीन ईयर्स काम किया है तो फिफ्टीन हंड्रेड इंटू फिफ्टीन, ये सी पॉइंट निकल के आ जाएगा। अब देखिए तीनों में से जो कम होगा वो जनरली एग्जम्पशन का पार्ट आएगा। जैसे ही जो भी एक्चुअल अमाउंट मिला है उसमें से ये तीनों में से जो कम है लेस कर देंगे तो बाकी जो पार्ट है वो टैक्सेबल हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है कि ये एग्जम्पशन है, ये टैक्स फ्री पार्ट है, और बाकी पार्ट क्या होगा, टैक्सेबल पार्ट कहलाएगा। ठीक है, अगर डेज़ की बात कर रहे हैं, देखिए डेज़ में क्या बोल रहा है कि अगर डेली बेसिस पे किसी वर्कर को वेजेस मिलती है तो जिस वक्त उसको रिट्रेंच किया है उससे जस्ट पहले के बारह दिन, उस बारह दिन की आप वेजेस लो। देखिए कभी क्या होता है उसको कितने मिलते हैं, मान के चलिए एटी रुपीज़ मिलते हैं, कभी हंड्रेड रुपीज़ मिलते हैं। इस तरीके से आपने बारह दिन का पार्ट ले लिया और समथिंग मान के चलो कितना बन गया, बारह सौ रुपये बन गया। ठीक है, मैं तो नॉर्मल एग्जांपल लेता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। तो ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ बन गया, डिवाइड बाय ट्वेल्व कर दोगे तो क्या निकल के आ गया, हंड्रेड रुपीज़ पर डे निकल के आ गया। इंटू आपको बताया कि एक कंप्लीटेड ईयर के लिए फिफ्टीन डेज़ की लेनी है तो हंड्रेड इंटू फिफ्टीन करोगे फिफ्टीन हंड्रेड। और कितने साल उसने काम किया, ट्वेंटी ईयर्स उसने कंप्लीटेड सर्विस की, कंप्लीटेड ईयर ऑफ सर्विस की, तो ट्वेंटी से मल्टीप्लाई कर दोगे इस फिफ्टीन हंड्रेड को। तो आपको ये ध्यान रखना है। ठीक है, तो यहाँ पे यही दे रखा है एवरेज पे में कि average of the wages payable to a workman, जो मैंने आपको बता दिया, देखिए वही दे रखा है। Preceding the date on which the average pay become payable if the workman had work for three complete calendar month, four complete weeks, twelve full working day. Simple सा पार्ट है, कुछ भी नहीं दे रखा, फालतू है, इसलिए मैंने इसका एग्जाम्पल भी कवर नहीं करा क्योंकि बेसिक सा था। अगर आपको एग्जाम्पल चाहिए तो पर्टिकुलर आपको ग्रुप में प्रोवाइड कर दूंगा, आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, और आप कैलकुलेट कर लोगे, उसके बाद मैं आपको आंसर बता दूंगा। ठीक है, ऐसे कर सकते हैं। तो नोट्स देखिए क्या बोल रहा है, in case where the compensation is paid under any scheme approved by central government nothing shall be taxable. अगर कंपनसेशन जो दिया गया है वो सेंट्रल गवर्नमेंट की किसी अप्रूव्ड स्कीम के अकॉर्डिंग दिया गया है तो उस केस में कुछ भी पार्ट टैक्सेबल नहीं होगा, सारा का सारा एग्जेम्प्ट हो जाएगा। अच्छी बात है, एम्प्लॉयज़ के लिए कुछ भी टैक्सेबल नहीं रहेगा। जबकि यहाँ पे तो जो एग्जेम्पशन दी गई है वो कौन सी दी गई है, लीस्ट ऑफ द फॉलोइंग, तो कुछ पार्ट तो टैक्सेबल रहेगा ही रहेगा, ए बी सी में से लीस्ट। तो आपको पता है कि देखिए सपोज कीजिए कि एक्चुअल अमाउंट जो आपको मिला वो कितना मिला, मैंने बोला जैसे वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड मिला, ठीक है, ये फाइव लाख है। अब ये सोचिए कि यहाँ पे जो ये पार्ट निकला वो कितना निकला, ऐसे सोचिए कि फिफ्टी थाउजेंड निकला। अब वन लाख ट्वेंटी, फाइव लाख और फिफ्टी तीनों में से जो कम हो तो फिफ्टी थाउजेंड कम है, वही एग्जाम्प्ट होगा, वही टैक्स फ्री होगा। तो आप क्या करोगे, जो टैक्सेबल पार्ट है वो कितना बताओगे कि वन ट्वेंटी हमारा एक्चुअल अमाउंट मिला था, उसमें से फिफ्टी एग्जाम्प्ट हो गया, तीनों में से जो कम है, तो बाकी टैक्सेबल पार्ट हमारा सेवेंटी थाउजेंड हो गया। जो बाकी आपने सारे केसेस में देखा सेम है, जैसे ग्रेचुटी में देखा, नॉर्मल जैसे टैक्सेबल कैलकुलेट करते हो वैसे ही सोचेंगे। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे क्या बोल दिया, बी पॉइंट में compensation received by a workman at the time of closing down of the undertaking. मैंने आपको बता, क्या बताया था कि अगर एम्प्लॉयर अपना बिजनेस बंद कर रहा है तो उस केस में एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को जो भी कंपनसेशन दे रहा है वो भी retrenchment वाले पार्ट में आएगा। In which he is employed is treated as compensation received at the time of his retrenchment. तो उसको भी retrenchment माना जाएगा और उसका भी एग्जेम्पशन ऊपर की तरह ही निकलेगा। यानी जब भी बिजनेस बंद हो जाता है और एम्प्लॉय को जो भी कंपनसेशन मिलता है वो भी retrenchment के अंदर आएगा। और सी पॉइंट में क्या दे रखा है, देखिए इसमें बोल रहा है retrenchment also includes transfer of services of the employee to another employer if the service of the employee has been interrupted by such transfer. कि जैसे ही ट्रांसफर दूसरे एम्प्लॉयर के पास किया गया तो पुरानी सर्विस एक तरीके से इंटरप्ट हो, हो गई, उस केस में भी retrenchment का पार्ट आएगा। यानी जो भी कंपनसेशन मिलेगा उसकी जो एग्जम्पशन का पार्ट आएगा वो आपको लेना पड़ेगा। यानी एम्प्लॉय के लिए एक तरीके से फ़ायदा ही है, याद रख लेना। क्योंकि देखिए अगर फुली टैक्सेबल होता है तो एम्प्लॉय के लिए फ़ायदा नहीं होता, यहाँ पे एग्जम्पशन तो मिल रही है ना, तो सीधी सी बात है ये भी एग्जम्पशन के पार्ट में आ जाएगा, ये भी आ जाएगा, ये बोल रहा है। या बोल रहा है और with the new employer there is no provision of paying such compensation to the employee in future. इसका मतलब क्या है, पुराना एम्प्लॉयर जनरली कंपनसेशन का पार्ट देता था, लेकिन नया एम्प्लॉयर कंपनसेशन का कोई पार्ट देता ही नहीं है, उसका कोई प्रोविजन ऐसा है ही नहीं। यानी कहने का मतलब वो कंपनसेशन देगा ही नहीं, सीधी सी बात है। तो आपको पुराने एम्प्लॉयर से जो भी कंपनसेशन मिलेगी तो वो एक तरीके से क्या है, एग्जम्पशन वाले पार्ट में आ जाएगी। और ए बी सी तीनों में से जो कम है वो जनरली टैक्स फ्री पार्ट आएगा, जैसे ही वो लेस करोगे बाकी आपका टैक्सेबल हो जाएगा। ज़रूरी नहीं है कि देखिए कि टैक्सेबल पार्ट कुछ हो, कभी कभी क्या होता है कम भी हो जाता है। कैसे हो सकता है, देखिए जैसे मैंने बोला कि एक्चुअल अमाउंट वन लाख ट्वेंटी मिला तो वन लाख ट्वेंटी फाइव लाख। अब देख लीजिए कि यहाँ पे कुछ भी अमाउंट निकाल लीजिए, जैसे 150 बोल दीजिए कि 150 निकल के आया। वैसे इतना नहीं निकलता जनरली, कुछ ना कुछ पार्ट टैक्सेबल होता है, लेकिन मैं ये बता रहा हूँ कि जीरो भी हो सकता है। कैसे, एक्चुअल अमाउंट मिला 120, 5 लाख ये आपका स्टेचुटरी अमाउंट। अब ये सी के अकॉर्डिंग कैलकुलेट करने पर वन लाख फिफ्टी आया, तीनों में से क्या कम है 120, ये आपका एग्जेम्प्टेड है। अब मैं क्या बोलूँगा कि एक्चुअल कितना मिला था 120, उसमें से एग्जेम्प्टेड क्या था लीस्ट ऑफ द फॉलोइंग, तो लीस्ट ऑफ द फॉलोइंग क्या था कि ये 120, 120 में से 120 लेस करेंगे तो जीरो आ गया। तो इसलिए कभी भी याद रखना कि जब हम एग्जम्पशन का पार्ट बोलते हैं तो वो नेगेटिव जाएगी नहीं, या तो जीरो जाएगी, ठीक है, सीधी सी बात है। डिडक्शन नेगेटिव हो सकती है, डिडक्शन के थ्रू जो भी आपका इनकम का पार्ट है वो नेगेटिव हो सकता है, लेकिन एग्जम्पशन के थ्रू जो पार्ट है वो नेगेटिव नहीं हो सकता, कभी भी करके देख लेना, ठीक। अब देखिए compensation received at the time of voluntary retirement. देखिए इसमें क्या बोल रहा है, एम्प्लॉय अगर अपनी इच्छा से रिटायर हो जाता है तो उसको जनरली क्या मिलता है, वॉलंटरी रिटायरमेंट के फॉर्म में कंपनसेशन का पार्ट मिलता है, जिसे हम क्या बोलेंगे वॉलंटरी रिटायरमेंट, यही बोलेंगे, सीधी सी बात है। सेक्शन 10 सबसेक्शन 10 सी है। अब देखिए जनरली हम बोल सकते हैं कि कोई भी बिजनेस ही क्यों देगा कि मौजूदा जो भी कर्मचारी है, यानी जो पहले से ही एम्प्लॉई है, उनकी संख्या में कमी करना। याद रखना कि जैसे ही जिसने वॉलंटरी रिटायरमेंट ले लिया उसकी जगह खाली जगह को नहीं भरा जाएगा। यानी अगर कोई एक्स नाम का पर्सन है वो किसी एक्स वाई जेड कंपनी से चले गया और वहाँ पे कितने हैं मान के चलिए 50 एम्प्लॉयज़ हैं, अगर वो चले गया तो माइनस वन हो गया, इसका मतलब कितने बच गए, 49। अब ये नहीं कि उसके प्लेस को फिल किया जाएगा, वो खाली ही रहेगा। तो इस केस में हम क्या बोल सकते हैं, जो भी मौजूदा कर्मचारी है उनकी संख्या को कम करने के लिए वॉलंटरी रिटायरमेंट स्कीम निकाली गई है। कहने का मतलब हमें वापस से इसको फिल नहीं करना, एक तरीके से हो गया। इसी तरीके से जो वॉलंटियर रिटायर हुआ है एक तरीके से पर्सन, वो सेम मैनेजमेंट में दूसरी जगह में नहीं जा सकता। जैसे होल्डिंग सब्सिडरी हो गई, तो ये नहीं कि वो होल्डिंग से रिटायर होके वॉलंटियर रिटायर होके सब्सिडरी में जा रहा है, क्योंकि जनरली हम क्या बोलेंगे वो सेम मैनेजमेंट में हो सकती है, ठीक है। उसका मैनेजमेंट एक ही क्या कर रहा है, पर्सन संभाल रहा है, यानी मैनेजर जो भी हैं या सब्सटेंशियल इंटरेस्ट जिसके पास है या जो वोटिंग राइट्स हैं वो सबके पास सेम है एक तरीके से। तो उस केस में हो सकता है कि पावर अफेक्ट हो सकता है, तभी हम बोल सकते हैं कि वो सेम मैनेजमेंट में नहीं जाएगा। देखिए यहाँ पे यही बोल रखा है, if an employee accept retire retirement willingly in lieu of compensation then such retirement is known as voluntary retirement. Voluntary retirement compensation received और receivable by an employee is eligible for exemption subject to following condition. अब देखिए आपको पता है कि टैक्सेबल पार्ट तो रहेगा, लेकिन आपको एग्जम्पशन मिल चुकी है। अब एग्जम्पशन में आपको कितनी दे रखी है, दो, लेकिन मैं जनरली चार बोलता हूँ। अगर क्वेश्चन करते हो तो उसमें आपको चार कंडीशन देखनी पड़ती है और उसमें से एक तरीके से लीस्ट पार्ट आपका आ जाता है, वो एग्जम्पशन का पार्ट होता है, याद रखना। ओ अच्छा, ये तो कंडीशन है, मैं अमाउंट की बात कर रहा था। अमाउंट में जनरली मैं क्या देखता हूँ, चार पार्ट देखता हूँ। कंडीशन में क्या बोल रहा है एग्जम्पशन के लिए कि compensation is received from specified employer. अब देखिए स्पेसिफाइड एम्प्लॉयर क्या होंगे, तो नीचे आपको यहाँ पे बता रखे हैं अलग से, ये रहे, ठीक है। स्पेसिफाइड एम्प्लॉयर क्या होता है, एक कंपनी, या बोल रहा है एक अथॉरिटी जो कि एस्टेब्लिश है अंडर सेंट्रल, स्टेट और प्रोविंशियल एक्ट। जैसे मैंने स्टेचुटरी कॉर्पोरेशन बोला था, L I C, life insurance corporation आपको बताया था। इसके अलावा R B I, reserve bank of India हो गया। तो ये क्या है, एक तरीके से स्पेशल एक्ट के थ्रू बने हुए हैं। ओ एन जी सी हो गया, ये बताया था। तो याद रखना इस तरीके से आपका पार्ट आता है। लोकल अथॉरिटी हो गया। अब देखिए जनरली इसमें गवर्नमेंट भी आ गई, अभी देखिए आगे आएगी एक cooperative society, specified university and Indian Institute of Technology I I T, I I M भी आएगा, याद रखना। Any state government, central government या नोटिफाइड इंस्टीट्यूशन ऑफ मैनेजमेंट या कोई सा भी नोटिफाइड इंस्टीट्यूशन जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट, इन्होंने जनरली क्या कर रखा है, नोटिफाई कर रखा है। I M N Ahmedabad, I M Bangalore, I M Calcutta, I M Lucknow ये आ रहा है। And the Indian Institute of Foreign Trade New Delhi ये भी आ रहा है, ठीक है। तो ये सारे स्पेसिफाइड एम्प्लॉयर हो गए। तो इसके अकॉर्डिंग जो भी एम्प्लॉय रिटायर होता है और जो कंडीशंस पूरी करता है, सेकंड वाला पार्ट देखना, ये तो आ गया स्पेसिफाइड एम्प्लॉयर सबसे पहला पार्ट। अब देखिए दूसरा क्या बोल रहा है, Compensation is received as per VRS framed in accordance with prescribed guidelines. अब गाइडलाइंस क्या है, जनरली वो कवर करनी पड़ेगी। अमाउंट ऑफ एग्जम्पशन क्या है, देखिए क्या बोल रहा है, exemption shall be minimum of the following. जो भी एक्चुअल अमाउंट मिला है गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग, ठीक है, या पाँच लाख, उसमें से जो कम हो। लेकिन मैंने क्या बोला कि जब भी मैं क्वेश्चन कराऊंगा तो उसमें सी कंडीशन भी आएगी और डी कंडीशन भी आएगी, चारों में से जो कम हो वही जनरली एग्जम्पशन का अमाउंट होगा। तो सबसे पहले गाइडलाइंस देख लेते हैं, जिससे आपको आगे जो मैं सी और डी पॉइंट बोल रहा हूँ वो भी समझा दूंगा और क्वेश्चन के थ्रू भी आपको समझ में आ जाएंगे, ठीक है।
देखिए सबसे पहले कंडीशन क्या बोल रहा है, रूल टू बी ए के अकॉर्डिंग कि जो ये VRS की स्कीम है उन सारे एम्प्लॉयज़ पे एप्लीकेबल होगी, डायरेक्टर को छोड़ के उन सारे एम्प्लॉयज़ पे एप्लीकेबल होगी जिन्होंने 40 साल से ज़्यादा अपनी उम्र पार कर ली हो एक तरीके से, उसके बाद रिटायर हो। ये बोला who have either completed age of 40 years और हैज़ कंप्लीटेड 10 ईयर्स ऑफ सर्विस। इसका मतलब क्या है, 10 ईयर्स कंप्लीट कर दिए हो, 12, 15, 20 इस तरीके से कंप्लीट कर दिए हो। अब देखिए ये बोल रहा है कि ये कंडीशन किसके लिए ज़रूरी नहीं है। This condition is however not applicable in case of an employee of a public sector company. तो ज़रूरी नहीं कि ये कंडीशन वो पूरी करे। उसमें इसका कहने का मतलब क्या हो गया कि अगर वो 5 ईयर में भी रिटायर हो जाता है, 6 ईयर में भी हो जाता है, 7 ईयर में भी हो जाता है, वॉलंटियर रिटायरमेंट स्कीम का पार्ट ले लेता है, तो पब्लिक सेक्टर कंपनी में तब भी चल जाएगा, क्योंकि बोल रहा है कि ये कंडीशन इस पब्लिक सेक्टर कंपनी के एम्प्लॉय के लिए ये वाली कंडीशन एप्लीकेबल नहीं है, पर बाकी सारी तो है। अब देखिए क्या बोल रहा है, such scheme must be frame to reduce the number of employee. ये एक तरीके से इसलिए बनाई गई है ताकि मौजूदा जो भी एम्प्लॉयज़ हैं उनकी संख्या को कम किया जा सके, ये मैंने आपको बताया था। तीसरा क्या बोल रहा है, the vacancy caused by VRS is not to be filled up. इसका मतलब जो जगह खाली हो गई है उसको भरा नहीं जाएगा, ठीक। चौथा पार्ट क्या बोल दिया, the retiring employees not to be employed in another company और concern belonging to same management. तो जो रिटायर हो गया एम्प्लॉय वो दूसरी कंपनी में ज्वाइन नहीं कर सकता जो कि सेम मैनेजमेंट के अंडर में आ रही है, ठीक है। तो वो उस दूसरी कंपनी में ज्वाइन नहीं कर सकता जो कि सेम मैनेजमेंट में आ रही है। पांचवा पॉइंट, अब देखिए ये सी पॉइंट है और ये डी पॉइंट है एक तरीके से मेरे हिसाब से। The amount of compensation does not exceed the amount equivalent to 3 month salary for each completed year of service. अब देखिए सिंपल सा पार्ट है, अगर आपको ध्यान हो मैंने Retrenchment कंपनसेशन में जैसे आपको क्या बोला कि 15 days average pay into length of service. अब देखिए लेंथ ऑफ सर्विस तो वही है, कंप्लीटेड ईयर ऑफ सर्विस, अब ये अलग हो गया, ठीक है। तो वहाँ पे देखिए क्या बोल रहा है, 3 मंथ, ढंग से देखिए क्या बोल रहा है, <coughs> the amount equivalent to 3 month salary for each completed year of service. देखिए यानी इसका मतलब क्या हो गया, यहाँ पे each completed year of service है, तो अगर उसने 15 ईयर क्या है सर्विस दी, तो यहाँ पे आप क्या करोगे, 15 तो करोगे, आप इंटू किससे करोगे, 3 मंथ सैलरी के साथ मल्टीप्लाई कर दोगे, तो 3 तो लिखोगे, और सैलरी क्या होगी जो भी पर मंथ होगी, और सैलरी जो भी होगी वो लास्ट ड्रॉन सैलरी आ जाएगी, सीधी सी बात है, क्योंकि आपको बोल रहा है amount equal to 3 month salary, तो जब भी वो वॉलंटरी रिटायर हुआ उससे जस्ट पहले के 3 मंथ की सैलरी, जैसे मान के चलिए कि 10,000 रुपीज़ थी पर मंथ, तो 10,000 इंटू 3 इंटू 15 ईयर, तो ये जो 10,000 इंटू 3 30,000 रुपीज़ है, ये पर कंप्लीटेड ईयर ऑफ सर्विस का पार्ट है, for each completed year of service. और कितने साल काम किया उसने, 15 ईयर, उसके बाद रिटायर हो गया, सिंपल सा पार्ट, ठीक है। तो ए बी तो कंडीशन है, सी कंडीशन ये भी देखनी पड़ेगी, फिर देखना पड़ेगा कि तीनों में से जो कम हो, लेकिन चौथी कंडीशन ये भी आ गई, फिर ये भी देखनी पड़ेगी। या क्या बोल रहा है, salary at the time of retirement multiplied by the balance month of service left. इसका मतलब क्या है कि अगर आप पहले ही रिटायर हो जाते हो, मान के चलिए कि किसी कंपनी में बोलते हैं कि रिटायरमेंट की एज 58 ईयर है, किसी कंपनी में जहाँ पे आप ज्वाइन हुए, अब देखिए आप 45 की एज में रिटायर हो गए तो 58 में से 45 गए, आप 45 ईयर्स की एज में रिटायर हो गए, 40 ईयर से ऊपर हो गए, इसका मतलब आप कंडीशन पूरी कर रहे हो। और इसके अलावा एम्प्लॉयर जो भी है और किसी को अपॉइंट नहीं कर रहा, इसके अलावा एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को किसी और सेम मैनेजमेंट वाली कंपनी में अपॉइंट नहीं कर रहा, ये सारी कंडीशन पूरी हो रही है। तो देखिए ये बोल रहा है कि balance month of service left, अगर आप यहीं पे रहते कंपनी में तो आप 58 तक काम कर सकते थे, लेकिन आप 45 में ही रिटायर हो गए, वॉलंटियर रिटायरमेंट ले लिया, तो 58 में से 45 गए, तो कितने बच गए, 13 ईयर्स। तो ये बोला 13 ईयर्स को क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर लेंगे किसके साथ, उस पर्टिकुलर सैलरी के साथ। पर कैसे, इसमें बोल रहा है balance month of service left, तो 13 ईयर्स नहीं, 13 इंटू ट्वेल्व करना पड़ेगा, ठीक है, समझ गए। तो यहाँ पे हमें मंथ लेना पड़ेगा। तो सैलरी पर मंथ तो आपको पता है जो कि लास्ट ड्रॉन है। अब सैलरी का मतलब यहाँ पे क्या है, बेसिक, एक मिनट इसको हटा देता हूँ। अब देखिए एच आर ए की तरह याद रखना, salary same H R A की तरह है, हाउस रेंट अलाउंस की तरह है, या जिस पे पेमेंट ऑफ ग्रेचुटी एक्ट नहीं लग रहा, तो तब मैंने आपको सैलरी का पार्ट बताया था, सेम वैसे है। देखिए बोल रहा है बेसिक प्लस डी ए, अगर रिटायरमेंट बेनिफिट का if form a part of retirement benefit, retirement benefit का पार्ट बनता है। फिर बोल रहा है फिक्स परसेंटेज ऑफ कमीशन जो कि किस पे होता है, टर्नओवर, जो कि लास्ट ड्रॉन की गई है। तो सैलरी पर मंथ है और आपके बैलेंस मंथ जो लेफ्ट है सर्विस के वो देखना है। तो आपको पता है कि जो भी ईयर बच गए थे, ठीक है, क्योंकि पहले ही रिटायरमेंट ले ली थी, उसको 12 से मल्टीप्लाई कर देना तो मंथ निकल के आ जाएंगे। अभी क्वेश्चन कराऊंगा समझ में आ जाएगा। देखिए स्पेसिफाइड एम्प्लॉयर मैंने आपको बता दिया। टैक्स पॉइंट क्या बोल रहा है, देखिए अगर आपने देखा होगा ये सारी कंपनी की बात कर रहा है, अथॉरिटीज़ की बात कर रहा है, सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट की बात कर रहा है, या जनरली जब भी आप ये आई I am, I I T देखोगे तो ये स्पेसिफाइड यूनिवर्सिटी की बात करोगे तो ये किसी न किसी एक्ट के थ्रू, ठीक है, पार्लियामेंट के एक्ट के थ्रू, इनके थ्रू जनरली क्या है, इनकॉर्पोरेट हुई है, बनी है, ठीक। तो एक तरीके से कहीं ना कहीं गवर्नमेंट का पार्ट इसमें आ गया, या कंपनी की बात कर रहा है तो इसमें चलो प्राइवेट कंपनीज भी आ गई, लेकिन यहाँ इंडिविजुअल का पार्ट नहीं आया, फर्म का पार्ट नहीं आया, एच एफ का नहीं आया, ए ओ पी का नहीं आया। तो इस केस में क्या हुआ, अगर एम्प्लॉय किसी ऐसे एम्प्लॉयर से कंपनसेशन ले रहा है, वॉलंटरी रिटायरमेंट कंपनसेशन ले रहा है, जो कि इंडिविजुअल है एम्प्लॉयर, फर्म है, एच ओ एफ है, ए ओ पी है, तो उस केस में सारा का सारा टैक्सेबल होगा एम्प्लॉय के हाथों में। तो ये बोला voluntary retirement compensation received from the employer being an individual, firm, H F, A O P etcetera is fully taxable in the hands of employee, ठीक। अब देखिए नोट में क्या दे रखा है ये देख लेते हैं, फिर इसका इलस्ट्रेशन कवर कर लेते हैं, फिर आगे तो छोटे-छोटे पार्ट है सिंपल से। देखिए इसमें बोल रहा है कि एम्प्लॉय को जो भी वॉलंटरी रिटायरमेंट स्कीम की जो एग्जम्पशन है वो एक बार ही मिलेगी, आने वाले सब्सिक्वेंट असेसमेंट ईयर में बार बार नहीं मिलेगी, ठीक है। तो एक बार ही मिलेगी उसकी लाइफ में, ये बोल रहा है। Where exemption is allowed to an assessee under this section in any assessment year then no deduction, deduction मत बोलिए, ऐसे बोल दीजिए no exemption is allowed in any subsequent assessment years. It means exemption under this section is allowed once in a life of an assessee. Assessee की ज़िंदगी में एक बार ही मिलेगी उसको, ठीक। दूसरे पॉइंट में ये बोल रहा है कि देखिए अगर आपको रिलीफ लेनी है, यानी relief under section 89 sub section 1 बोलते हैं ना, जो कि मैंने आपको बताया, आपको ये मैं सिखाऊंगा, तो अगर relief under section 89 subsection 1 लेनी है तो उस केस में आपको वॉलंटरी रिटायरमेंट स्कीम की एग्जम्पशन नहीं लेनी है, याद रखना। यानी कहने का मतलब आप डबल बेनिफिट नहीं उठा सकते हो। अगर आपने VRS की एग्जम्पशन ले ली तो आप रिलीफ नहीं ले सकते, अगर आपने रिलीफ ले ली तो आप ये एग्जम्पशन नहीं ले सकते। तो दोनों में से आप एक ही चीज़ कर सकते हो, या तो एग्जम्पशन लीजिए या रिलीफ लीजिए, ये बोल रहा है। तो बोल रहा है where any relief has been allowed to an assessee under section 89, अब सब सेक्शन 1 है याद रखना, in respect of voluntary retirement no exemption shall be allowed under this section. इसका मतलब अगर रिलीफ ले ली तो एग्जम्पशन नहीं मिलेगी, ठीक है। तो अगर एग्जम्पशन ले ली तो रिलीफ नहीं मिलेगी। अब दोनों में से एक ही ले सकता है, इसलिए वो डबल बेनिफिट नहीं उठा सकता। तो देखिए लोगों को प्रोविजंस इसके पता नहीं होते हैं, तो प्रोविजंस को आराम से देखोगे, अलग-अलग बुक से पढ़ोगे तब जाके आपको समझ में आएंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ कंटेंट दिया होता है। देखिए एक्ट होते हैं, उसके अलावा रूल्स होते हैं, तो एक तरीके से क्या करते हैं, एक्सप्लेन करते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है कि जब भी आप क्या करोगे, गूगल करोगे, तो बहुत ज़्यादा आपको एक्सप्लेनेशन भी कहीं कहीं जगह मिल जाएगी, ठीक है। ये नहीं कि सिर्फ आपको प्रोविजन ही दिखेंगे, उनकी एक्सप्लेनेशन भी कभी-कभी दिख जाती है। तो एक तरीके से एक्सपीरियंस होता है लोगों को, फिर आपको बताते रहते हैं। जैसे मेरे को हल्का हल्का है तो इसलिए मैं बताता हूँ, ये नहीं कि मैं टैक्स का कोई विद्वान हूँ या जो टैक्स के सर होते हैं सीए के, तो वो जनरली क्या है बार बार यही करवाते हैं। इसके अलावा उन्होंने बहुत ज़्यादा ऑडिट की भी होती है, उन्हें जनरली क्या होता है एक, एक तरीके से प्रैक्टिकल नॉलेज भी ज़्यादा होती है। मुझे इतनी ज़्यादा नहीं है, फिर भी मुझे पता है कि मैं टैक्स आराम से क्या आपको समझा दूंगा जितना मेरे बस की बात है, ठीक है। इलस्ट्रेशन में क्या बोल रहा है, Shri Devendra is employed in a private company and is paid a sum of rupees six lakh on voluntary retirement from service. यहाँ पे ये बोल रहा है कि श्री देवेंद्र एक प्राइवेट कंपनी में था। अब देखिए पब्लिक कंपनी में होता तो उस केस में तो पहली कंडीशन देखने की जरूरत नहीं थी कि 40 साल से ज़्यादा एक तरीके से उसकी एज हो गई, या 10 साल से ज़्यादा, 10 साल या उससे ज़्यादा वो कंप्लीटेड ईयर ऑफ सर्विस कर चुका है, यानी सर्विस दे चुका है, तो वो देखने की जरूरत नहीं थी। अब देखिए क्या बोल रहा है, Shri Devendra is employed in a private company, इसमें देखने की जरूरत है क्योंकि वो प्राइवेट कंपनी का एम्प्लॉय है। In is paid a sum of rupees six lakh on voluntary retirement from service. The normal age of retirement in the company is 60 years and Devendra who was of 45 year at the time of retirement had completed 20 years of service. अब देखिए आप खुद सोचिए कि अभी मैंने आपको डी कंडीशन बताई, वो आपके काम आ जाएगी ये वाली, salary at the time of retirement multiplied by the balance month of service left. तो आप सोचिए कि रिटायरमेंट की एज क्या है कंपनी की, कि 60 ईयर में रिटायर हो सकता है पर्सन, लेकिन देवेंद्र ने तो 45 ईयर में रिटायरमेंट ले ली, तो इसका मतलब 15 ईयर्स, 15 ईयर्स इंटू 12 करोगे तो कितने होते हैं, ये होते हैं अपने 180 मंथ। कितने होते हैं, 180 मंथ। और पिछली जो सैलरी थी लास्ट वो देखनी पड़ेगी, तो सैलरी ईयर ही बेसिक पे, लेकिन इसमें डीए भी आता है। डीए किसका पार्ट आता है, अगर वो रिटायरमेंट बेनिफिट का पार्ट है। तो देखिए बोला 50% is included for pension, और पेंशन रिटायरमेंट बेनिफिट में आता है। आपको पता है कि जब एक एम्प्लॉय रिटायर होगा तो उसको पेंशन मिलेगी, तो इसका मतलब क्या है, ये रिटायरमेंट बेनिफिट का पार्ट है। अब कितना, 50% ही पेंशन में इंक्लूड किया गया, तो इसका मतलब 50% ही रिटायरमेंट बेनिफिट का पार्ट है, ठीक। तो 10,000 तो पूरा आएगा और 6,000 का 50% आएगा। कह रहा है ना his monthly salary at the time of retirement was as follow. ये मंथली सैलरी है 10,000 रुपीज़ पर मंथ।
डीएनएस अलाउंस कितना लोगे? सिर्फ तीन हज़ार लोग पाओगे, क्योंकि पेंशन जो है उसमें सिर्फ D A fifty percent include किया जा रहा है, हाफ इंक्लूड किया जा रहा है। तो इस केस में हम क्या बोलेंगे, डीए रिटायरमेंट बेनिफिट का जो पार्ट है वो ओनली फिफ्टी परसेंट है। इस केस में हम क्या करेंगे, थर्टीन थाउजेंड रुपीज़ लेंगे, टेन थाउजेंड प्लस थ्री थाउजेंड। अब देखिए एच आर ए लेते नहीं है, कन्वेंस अलाउंस लेते नहीं है, कमीशन लेते हैं। अगर क्वेश्चन में कमीशन बोलता जो कि टर्नओवर के फिक्स परसेंटेज के फॉर्म में होता, अगर टर्नओवर के परसेंटेज के फॉर्म में नहीं है, प्रॉफिट के परसेंटेज के फॉर्म में है, या फिक्स कमीशन दे दिया जैसे मैंने पिछले क्वेश्चंस में आपको बताए हुए हैं जब भी, तो वो नहीं लेते हैं, तो यहाँ भी नहीं लेंगे। एच आर ए की तरह सोच के चलना, जब हाउस रेंट अलाउंस बताऊंगा तो उसमें भी आएगा बेसिक प्लस डी ए अगर रिटायरमेंट बेनिफिट का पार्ट है, प्लस कमीशन अगर टर्नओवर के परसेंटेज के फॉर्म में दे रखा है। कह रहा है what is the amount of compensation taxable under the act. अब देखिए कितना उसको मिला था, उसको मिला था सिक्स लाख, ठीक है। तो सबसे पहले आपको बताया कि सिक्स लाख, फाइव लाख ये देखना पड़ता है। तो देखिए actual amount received under VRS, computation of taxable amount received from VRS, तो ये सिक्स लाख लिखा। अब देखिए लेस में क्या बोल रखा है, exempted amount being least of the following. तो देखिए मैंने क्या बताया, दो कंडीशन नहीं होती, चार हो जाती है, ये बताया था। तो actual amount received under VRS six lakh ये तो आएगा। मैक्सिमम अमाउंट जो स्टेचुटोरी अमाउंट होता है तो ये फाइव लाख है, जो कि एक्ट के अकॉर्डिंग तय किया गया एक तरीके से। Salary of three months for each completed year of service, तो मैंने आपको क्या बताया कि जनरली उसने कितने साल काम किया, देखिए completed twenty years of service. अब आपको पता है कि लास्ट सैलरी कितनी थी, टेन थाउजेंड रुपीज़ थी बेसिक पे, और डीए कितना था, थ्री थाउजेंड, याद रखना फिफ्टी परसेंट लेना है, तो थर्टीन थाउजेंड दे रखा है, थर्टीन थाउजेंड यहाँ पे मैंने कैलकुलेट कर रखा है वर्किंग नोट में ताकि आपको समझ में आ जाए बात के लिए। थर्टीन थाउजेंड इंटू थ्री तो कितने हो गए, थर्टी नाइन थाउजेंड पर ईयर, तो ट्वेंटी ईयर के हिसाब से कितने होंगे, seven lakh eighty. Salary of the remaining period of service, तो रिमेनिंग पीरियड कितने बचे थे, मैंने कितने बताए थे, फिफ्टीन ईयर्स। कैसे बताए थे, सिक्सटी ईयर्स रिटायरमेंट की एज है, फोर्टी फाइव ईयर में वो रिटायर हो गया, तो इसका मतलब उसके बाकी जो फिफ्टीन ईयर्स बचे इंटू ट्वेल्व मंथ करोगे तो वन एट्टी मंथ निकल के आ जाएंगे। और thirteen thousand rupees per month है, thirteen, thirteen thousand rupees per month को वन एट्टी मंथ से मल्टीप्लाई करोगे तो ट्वेंटी थ्री लाख फोर्टी आएगा। चारों में से जो लेस करोगे, सॉरी चारों में से जो सबसे कम देखोगे फाइव लाख, वो यहाँ पे आ गया, सिक्स में से फाइव गए तो वन लाख टैक्सेबल हो गया। ठीक है, कितना सिंपल सा था, नॉर्मल सा पार्ट। तो देखिए ऊपर प्रोविजन जरूर देखिए क्योंकि आपके काम आएंगे। और इसके अलावा ये क्वेश्चन इसलिए कराता हूँ ताकि आपको ये जो पर्टिकुलर पार्ट है वो समझ में आ जाए। अब मैंने देखिए ऊपर वाला क्यों नहीं कराया, क्योंकि इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट का सिंपल सा पार्ट था कि फिफ्टीन डेज़ की एवरेज पे लेनी थी। तो आपको पता है कि आपको बस क्या करना है, अगर मंथली पार्ट है तो तीन महीने की सैलरी लेनी है और नीचे क्या करना है, डेज डिवाइड करने हैं। अगर वीकली की बात करते हो तो आपको नीचे क्या करना है, वो चार हफ्ते जो भी होते हैं यानी ट्वेंटी एट डेज़ वो डिवाइड करने हैं। अगर डेज़ की बात करते हो तो आपको क्या करना है, ट्वेल्व डेज़ डिवाइड कर देना है। ट्वेल्व डेज़ की सैलरी देखनी है या वेजेस देखनी है। तो वो जनरली किसका था, Retrenchment कंपनसेशन का था, ये वॉलंटरी रिटायरमेंट स्कीम का है। सबके अलग अलग है। अब आप कंफ्यूज हो जाते हो तो आपको क्या करना पड़ेगा, दो तीन बार टैक्स के पार्ट को तो रिवाइज करना पड़ेगा, तब जाके ही आपके माइंड में घुसेगा। ठीक है, मैंने आपको चार्ट प्रोवाइड किया हुआ है, किसी पर्टिकुलर सीए का था, आपने देखा था, मैंने आपको पीडीएफ प्रोवाइड की हुई थी, तो उससे रिलेटेड चार्ट देखिए बार बार, तो वो एक ही जगह दिख जाएगा, चार पाँच पेज में दिख जाएगा, जिससे आपको आइडिया हो जाएगा लास्ट में। ठीक, अब देखिए दे रखा है annuity section 17 sub section 1 उसका पॉइंट टू। अब देखिए आपको बताया कि एनुटी को हिंदी में क्या बोलते हैं, वार्षिकी बोलते हैं। तो जैसे आपको बताया पेंशन मंथली दी जाती है, ठीक है, अगर मैं अनकम्यूटेड की बात कर रहा हूँ, और कम्यूटेड मतलब क्या हो गया, लमसम हो गया। तो वैसे एनुटी का देखिए नाम से क्या पता चल रहा है, एनुअल पार्ट, ठीक है, यानी वार्षिकी बोलते हैं। तो yearly allowance, income grant of an annual sum etcetera for life, life time के लिए आपको दिया जा रहा है, और इन परपेचुटी जब तक है जान तब तक दिया जा रहा है, ठीक है, एनुटी का पार्ट ईयरली। तो ये बोल रहा है कि अगर एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को देता है, यानी प्रेजेंट एम्प्लॉयर अगर एम्प्लॉय को देता है एनुटी का पार्ट, चाहे वो वॉलंटरली हो चाहे कॉन्ट्रेक्चुअल हो, वो फुली टैक्सेबल होगा एज ए सैलरी। तो एनुटी भी सैलरी का पार्ट बन रहा है, ठीक है। तो बोल रहा है annuity payable by present employer whether voluntarily or contractual, fully taxable है सैलरी। अब देखिए बोल रहा है annuity received from ex employer, ये बहुत बार एग्जाम में आ सकता है मेरे हिसाब से, या चार आपके पॉइंट आ जाएंगे स्टेटमेंट, उसमें जनरली बोल देगा, करेक्ट बोल देगा या इनकरेक्ट या रॉन्ग वाला पार्ट आपका आ सकता है। Fully taxable as profit in lieu of salary, ठीक है, वेतन के बदले लाभ, वेतन के बदले लाभ, profit in lieu of salary इस वाले हेड में जाएगा, जो कि अभी हम देखेंगे कि इसमें और क्या पॉइंट आ सकते हैं। तो देखिए अब आपको याद रखना पड़ेगा कि अलग से एक हेड है, सैलरी वाले पार्ट में कंप्यूटेशन में तो आएगा आपको पता है, लेकिन देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है कि ये अलग से आएगा, लेकिन ये इस हेड में चले जाएगा, fully taxable as profit in lieu of salary, ठीक। अब ये तो नॉर्मल सैलरी के फॉर्म में है, लेकिन ये अलग से एक हेडिंग आ जाएगी किस नाम से, profit in lieu of salary, इस नाम से टैक्सेबल हो जाएगा। अभी बोल रहा है annuity received from a person other than employer, ना प्रेजेंट एम्प्लॉयर है ना एक्स एम्प्लॉयर है। फॉर एग्जाम्पल बोल दिया कि एक इंश्योरर है, उससे आपको क्या मिला, एनुटी मिल रहा है, यानी एक इंश्योरेंस कंपनी से एनुटी का पार्ट मिल रहा है, तो उस केस में क्या बोल दिया, taxable as per provision of section 56 as income from other sources. तो ये भी आपका काम आ जाएगा कभी कभी। अब देखिए बोल रहा है salary received in lieu of notice period, यहाँ पे बोल रहा है कि जैसे पर्टिकुलर एम्प्लॉय को आपने रिट्रेंच, रिट्रेंच कर दिया, किसने, एम्प्लॉयर ने, तो एम्प्लॉयर को क्या करना पड़ेगा, एक प्रॉपर नोटिस देना पड़ेगा एम्प्लॉयर को। अगर एम्प्लॉयर फेल कर जाता है तो जो भी नोटिस पीरियड है उसकी इक्विवेलेंट सैलरी किसको देनी पड़ेगी, उस एम्प्लॉय को देनी पड़ेगी। बोल रहा है retrenchment कंपनसेशन के अलावा नोटिस पीरियड के इक्विवेलेंट सैलरी भी देनी पड़ेगी एम्प्लॉयर द्वारा एम्प्लॉय को। क्यों? क्योंकि उसने प्रॉपर नोटिस नहीं दिया, नोटिस देने में वो फेल हो गया। कौन, employer. Such amount is known as salary received in lieu of notice period and it is fully taxable. तो ये पूरा का पूरा टैक्सेबल होगा, ठीक है। अपना लास्ट पार्ट बचा हुआ है profit in lieu of salary, section 17 sub section 3। देखिए अब इसमें क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है सेक्शन 17 सबसेक्शन 3 है, following receipts are taxable as profit in lieu of salary, the amount of any compensation due to or received by an assessee from his employer or former employer at or in connection with A termination of his employment, B modification of the terms and condition of employment. आप चाहे पढ़ के देखिए क्या बोल रहा है, अमाउंट ऑफ कोई भी यानी कंपनसेशन की बात कर रहा है, चाहे ड्यू हुआ चाहे रिसीव्ड हुआ असेसी को, किससे, अपने जो अभी करंट एम्प्लॉयर था, प्रेजेंट था वो, या फॉर्मर एम्प्लॉयर, किसके कनेक्शन में, टर्मिनेशन ऑफ हिज एम्प्लॉयमेंट, उसका जो भी सर्विस कॉन्ट्रैक्ट है उसको ख़त्म कर दिया गया। अब देखिए याद रखना, retrenchment को छोड़ के आप बोलोगे सर retrenchment आप बता रहे हो उसमें तो एग्जाम्पशन भी बता रहे हो, और यहाँ पे तो क्या बोल रहे हो फुली टैक्सेबल है। क्या बोल रहे हो, पूरा का पूरा टैक्सेबल है, किसके फॉर्म में, profit in lieu of salary के। तो मैंने ऊपर क्या बताया था कि retrenchment और वॉलंटरी रिटायरमेंट स्कीम का जो भी कंपनसेशन है उसको छोड़ के नॉर्मल जैसे वर्किंग कंडीशन के अकॉर्डिंग आपको पता है कि एम्प्लॉयर क्या करता है, एम्प्लॉय को हर साल हटाता है, क्योंकि एक तरीके से क्या है वो इसकी सामान्य प्रक्रिया प्रक्रिया का पार्ट है, बिजनेस के ऑर्डिनरी प्रोसेस का पार्ट है एक तरीके से मान के चलिए। या retrenchment के अलावा किसी अन्य रीजन से, किसी अदर रीजन से, अदर कारण से हटा दिया गया है, तो उस केस में क्या हो जाएगा, टैक्सेबल हो जाएगा फुली, ठीक है, एग्जाम्पशन का पार्ट नहीं मिलेगा। इसी तरीके से बोल दिया modification of the terms and condition of employment, job की जो भी कंडीशन थी, जो भी सर्विस कॉन्ट्रैक्ट का पार्ट था उसमें मॉडिफिकेशन कर दिया, अल्ट्रेशन कर दिया जो भी टर्म्स एंड कंडीशन है, जिससे एम्प्लॉय को थोड़ा नुकसान हो सकता है, तो एम्प्लॉयर क्या करेगा, उस एम्प्लॉय को कंपनसेशन दे देगा, तो एम्प्लॉय के लिए वो क्या हो जाएगा, फुली टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है, ये पार्ट आ गया। सेकंड में क्या बोल रहा है, एनी पेमेंट ड्यू टू और received by an assessee from his employer और फॉर्मर एम्प्लॉयर, ये बोल रहा है। तो ये बोल रहा है कि किसी भी एम्प्लॉयर जो प्रेजेंट एम्प्लॉयर की बात कर रहा है, फॉर्मर एम्प्लॉयर की बात कर रहा है, उससे जो भी अमाउंट मिले या ड्यू हो चुका है एक्सेप्ट द फॉलोइंग. अब देखिए क्या बोल रहा है, ग्रेचुटी एग्जेम्प्टेड, तो इसका मतलब क्या हुआ, जितनी टैक्सेबल ग्रेचुटी होगी, याद रखना जितनी भी टैक्सेबल ग्रेचुटी होगी वो profit in lieu of salary का पार्ट होगी, क्योंकि देखिए क्या बोल रहा है, एक्सेप्ट द फॉलोइंग जो कि ग्रेचुटी एग्जेम्प्ट हो चुकी है। तो अगर मैं बोलूँगा कि एक्चुअल ग्रेचुटी रिसीप्ट कितनी हुई थी, 2 लाख मान के चलिए, और जो आपने ना लीस्ट ऑफ द फॉलोइंग, तीनों में से जो लीस्ट हो, जनरली आपने एक्चुअल ग्रेचुटी रिसीव्ड 20 लाख और फिर तीसरा आपने वो 15/26 या 15/30 यानी हाफ करके जो भी पर्टिकुलर पार्ट निकाला कंप्लीटेड ईयर ऑफ सर्विस के बेसिस पे, मान लो 150 निकाला, तो 2 लाख में से 150 गए, क्योंकि आपको पता है कि तीनों में से ये कम था, तो जैसे आपने लेस किया बाकी टैक्सेबल कितना है 50। तो ये बोल रहा है एक्सेप्ट द फॉलोइंग, मतलब इसको छोड़ के जो टैक्सेबल ग्रेचुटी है, क्योंकि इसको हटा दो तो बाकी टैक्सेबल कितनी है 50, ये 50 profit in lieu of salary का पार्ट बनेगा। वैसे जब एचआरए की बात करते हैं तो टैक्सेबल एचआरए की बात कर रहे हैं, कम्यूटेड पेंशन की बात कर रहे हैं तो देखिए कम्यूटेड पेंशन जो एग्जम्प्टेड है, लमसम वाला पार्ट जो कि मैंने 1/3 बताया था पिछली वीडियो में और हाफ बताया था, अगर ग्रेचुटी मिल जाती है तो कितना एग्जम्पशन है 1/3, और ग्रेचुटी नहीं मिलती तो कितना है हाफ, ये बताया था। और अनकम्यूटेड तो टैक्सेबल होता ही है, तो ये बोल रहा है कि कम्यूटेड पेंशन जो एग्जम्प्टेड है वो नहीं ली जाएगी, और जो टैक्सेबल है एग्जम्पशन लेस होने के बाद जो टैक्सेबल बच गया वो पार्ट इसमें आ जाएगा, ठीक है। Retrenchment कंपनसेशन एग्जम्प्टेड, तो इसका मतलब क्या है, ये हटा दो एग्जम्पशन का और बाकी टैक्सेबल पार्ट आ जाएगा। एक्सेप्ट का मतलब ये है कि इसको छोड़ के, इनको छोड़ के बाकी सारे taxable part. Payment from an approved superannuation fund, इसको छोड़ देना। Payment from statutory provident fund और पब्लिक प्रोविडेंट फंड, इसको छोड़ देना, ठीक।
देखिए इसका मतलब क्या हो गया, जो भी कंट्रीब्यूशन कर रहा है अप्रूव्ड सुपर एन्यूशन फंड में एम्प्लॉयर, इसको छोड़ देना। जो भी कंट्रीब्यूशन कर रहा है एसपीएफ स्टेचुटरी प्रोविडेंट फंड में या पब्लिक प्रोविडेंट फंड में एम्प्लॉयर कर रहा है उसको छोड़ देना। ये बोल रहा है जो भी contribution employer recognise provident fund में कर रहा है to the extent it is exempt under section ten sub section twelve, जहाँ तक ये एग्जेम्प्ट है वहाँ तक का पार्ट, जो कि हमारा किसमें अंडर सेक्शन टेन सब सेक्शन ट्वेल्व में, तो जहाँ तक का ये एग्जेम्प्ट का पार्ट है उसको छोड़ के बाकी सारा पार्ट आपका profit in lieu of salary में आएगा। चलिए मैं सिंपल एग्जांपल बताऊं तो मैं क्या बोल रहा हूँ, ग्रेचुटी जितनी टैक्सेबल बाहर आई वो आपका क्या है, profit in lieu of salary. अगर आप सोचिए कि मैंने क्या बोला, कम्यूटेड पेंशन एग्जेम्प्टेड है, तो इसका मतलब जो बाहर बच गया अमाउंट वो टैक्सेबल है। तो वैसे मैं क्या बोलता हूँ, अनकम्यूटेड पेंशन क्या होती है, हमेशा टैक्सेबल होती है, तो वो भी profit in lieu of salary का पार्ट बनेगी, क्योंकि पेंशन क्या है profit in lieu of salary वाले पार्ट में दिखानी है, पर कौन सी जो टैक्सेबल है, ठीक है। यहाँ पे एक्सेप्ट द फॉलोइंग का मतलब एग्जेम्प्टेड वाला पार्ट नहीं दिखाना और जो फंड से रिलेटेड पार्ट है वो नहीं दिखाना, वो अलग से आएगा। वो क्या आएगा, अलग से आएगा। वैसे बोलते हैं any payment from unrecognised provident fund. अब देखिए ये पार्ट हो गया, अब एक्सेप्ट का पार्ट भूल जाना, अब नॉर्मल पार्ट पढ़िए क्या बोल रहा है। थर्ड जो पॉइंट है वो किससे लिंक है, फॉलोइंग रिसिप्ट्स आर टैक्सेबल. तो थर्ड पॉइंट क्या बता रहा है, ये टैक्सेबल है, याद रखना। अब एक्सेप्ट मत सोचना माइंड में, बार बार एक्सेप्ट सोचते रहो। तो देखिए क्या बोल रहा है, any payment from unrecognized provident fund or such other fund to the extent to which it does not consist of contribution by the assessee or interest on such contributions. अब देखिए इसमें जनरली यही बोल रहा है कि contribution to unrecognised provident fund है या कोई भी ऐसा फंड, लेकिन ये वाले फंड की बात नहीं कर रहा है जो जनरली सुपर एन्यूशन, पीपीएफ, एसपीएफ या आरपीएफ की बात कर रहा है। ये किसकी बात कर रहा है, अनरिकग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड की बात कर रहा है। और जब देखिए आप आगे पढ़ोगे और ज़्यादा आपको समझ में आएगा कि फंड का मतलब क्या होता है, क्योंकि इसका अलग से एक टॉपिक आएगा। तो ये जनरली बोल रहा है कि अगर असेसी मतलब क्या हो गया, एम्प्लॉय, एम्प्लॉय ने भी कंट्रीब्यूशन किया होगा और एम्प्लॉयर ने भी कंट्रीब्यूशन किया होगा फंड में। तो बोल रहा है कि एम्प्लॉय का जो कंट्रीब्यूशन है और उस पर जो इंटरेस्ट बन रहा है उसको छोड़ के, तो सारा पार्ट किसकी बात, बात कर रहा है, एम्प्लॉयर के कंट्रीब्यूशन की बात कर रहा है, याद रखना, ठीक है। तो एम्प्लॉय के कंट्रीब्यूशन और इसके इंटरेस्ट के पार्ट को छोड़ के बाकी सारे किसकी बात कर रहा है, एम्प्लॉयर के कंट्रीब्यूशन की बात कर रहा है, जो कि अनरिकग्नाइज्ड प्रोविडेंट फंड में या किसी ऐसे फंड में, और उसका जो भी इंटरेस्ट का पार्ट है वो जनरली क्या कहलाएगा, profit in lieu of salary का पार्ट। अब देखिए कुछ एग्जम्पशन के पार्ट भी होते हैं, उसको छोड़ दीजिए क्योंकि जनरली वो नहीं आते, ठीक है। अगर अब मैं बोलूँगा कि टैक्सेबल पार्ट कौन सा हुआ, जितना आपको पता है कि profit in lieu of salary वाले पार्ट में आ रहा है और एग्जम्पशन वाले पार्ट से रिलेटेड नहीं है, क्योंकि एग्जम्पशन कभी भी टैक्सेबल वाले पार्ट में आता ही नहीं है, क्योंकि वो तो एग्जम्प्ट है, नॉर्मल सी बात। फोर्थ क्या बोल रहा है, any sum received by the employee under the key man insurance policy including the sum allocated by वो बोनस ऑन सच पॉलिसी। अब देखिए की मैन इंश्योरेंस पॉलिसी क्या होती है, देखिए कई बिजनेस ऐसे होते हैं जिसमें जनरली क्या होता है कि एम्प्लॉयर है ना, उसके लिए एम्प्लॉय बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, यानी उसके पास इतनी स्किल होती है, इतनी ज़्यादा एबिलिटी होती है, कैपेसिटी होती है, कैपेबिलिटी होती है जनरली मान के चलिए, उसमें इंटेलेक्चुअल स्किल इतनी है, टेक्नोलॉजिकल नॉलेज ज़्यादा है, तो एम्प्लॉयर को पता है कि अगर ये छोड़ के चले जाएगा तो मुझे बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाएगा एक तरीके से, या इसकी डेथ हो जाएगी या डिसेबल हो जाएगा, तो मुझे बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है, आपके बिजनेस को बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। तो उस केस में क्या है, एम्प्लॉयर एम्प्लॉय का क्या करता है, इंश्योरेंस करवा देता है। तो इसे क्या बोलते हैं, की मैन इंश्योरेंस पॉलिसी। उस पर्टिकुलर एम्प्लॉय का क्या करवा दिया गया, इंश्योरेंस करवा दिया गया। अब देखिए इंश्योरेंस कंपनी क्या करती है, जैसे ही मैच्योरिटी पीरियड होता है, जैसे ही मैच्योरिटी होता है या डेथ वेथ का पार्ट हो गया, उस टाइम पे क्या कर दिया, जो भी इंश्योरेंस का पार्ट है वो एम्प्लॉयर को प्रोवाइड कर दिया। किसको, एम्प्लॉयर को, याद रखना, किसको, एम्प्लॉयर को। इसके साथ बोनस भी मिलता है। अब वो एम्प्लॉयर के ऊपर है कि एम्प्लॉयर क्या करता है, उसका कुछ हिस्सा एम्प्लॉय को प्रोवाइड कर देता है। अगर एम्प्लॉय को दिया, दिया है तो वो एम्प्लॉय की इनकम का पार्ट बनेगा। किसमें आएगा, profit in lieu of salary के पार्ट में आएगा। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर इंश्योरेंस पॉलिसी का हिस्सा जो भी एम्प्लॉयर को मिल रहा है, जितना भी इंश्योरेंस पॉलिसी का पार्ट एम्प्लॉयर को मिल रहा है, उसमें से जो वो एम्प्लॉय को दे देता है बोनस के साथ, वो सारा का सारा एम्प्लॉय की इनकम का पार्ट बन जाएगा। आप बोलोगे सर एम्प्लॉयर की इनकम भी तो बनेगा, हाँ बनेगा, वो किस में जाएगा, उसके income from PGBP, profit and gains from business and profession, उसमें चले जाएगा, उसकी व्यवसाय की आय माना जाएगा। लेकिन हम किसकी बात कर रहे हैं, एम्प्लॉय की। तो एम्प्लॉयर क्या कर रहा है, जो भी इंश्योरेंस पॉलिसी का पैसा मिला है बोनस के साथ, उसका जो हिस्सा उसने एम्प्लॉय को दिया है वो एम्प्लॉय की इनकम बन जाएगा। तो देखिए क्या बोल रहा है, any sum received by employee under key man insurance policy including the sum allocated by way of bonus on such policy. तो ये कौन देगा, एम्प्लॉयर। किसको देगा, एम्प्लॉय को। एम्प्लॉयर को कहाँ से मिलेगा, इंश्योरेंस कंपनी के थ्रू मिल जाएगा, ठीक है। और उसका कुछ हिस्सा वो एम्प्लॉय को दे देगा, एम्प्लॉय की इनकम बन जाएगा। Fifth, any amount due to or received by the employee in lump sum or otherwise prior to employment or after cessation of employment. इसका मतलब क्या है, <clears throat> देखिए ये बोल रहा है कि जॉब एक्सेप्ट करने से पहले, प्रायर टू एम्प्लॉयमेंट, तो एम्प्लॉयमेंट से पहले जो भी अमाउंट एम्प्लॉय को मिल रहा है या जो भी ड्यू अमाउंट लमसम में या कैसे भी हुआ, वो उसके profit in lieu of salary का पार्ट बनेगा। उसी तरीके से बोल रहा है कि जैसे उसको जॉब से हटा दिया गया, तो जॉब से हटा दिया मतलब मान के चलिए रिटायरमेंट, सीजेशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट का मतलब क्या हो गया, मान के चलिए रिटायरमेंट, क्योंकि देखिए अगर मैं बोल रहा हूँ रिट्रेंच कर दिया तो वो तो मैंने ऊपर ले ही लिया, तो यहाँ पे मैं जनरली क्या बोल दूँ, बोल दूंगा कि रिटायर हो गया, उसके बाद भी जो अमाउंट मिल रहा है वो generally profit in lieu of salary का पार्ट बन जाता है। तो इसका मतलब जॉब से पहले और जॉब से बाद का अमाउंट वो किस में आएगा, profit in lieu of salary वाले पार्ट में आ जाएगा, ठीक है। तो ये अपना हो गया पार्ट खत्म। अब देखिए इसकी मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा। अब इसी तरीके से आगे बढ़ जाएंगे, आगे क्या देखेंगे, फिर अलाउंसेस का पार्ट देखेंगे, फिर परक्यूजिट्स का पार्ट कवर होगा। इस तरीके से आगे टॉपिक होते जाएंगे। परक्यूजिट्स में आपको पता है कि बहुत सारी फैसिलिटीज आती है। आपको मोटर कार का जो पार्ट होता है 1.6 सीसी आपको पता है वहाँ तक या उससे ज़्यादा, उसमें आपको दिक्कत होती है।
तो वो सारा पॉइंट मैं आपको कवर कराऊंगा। अभी जितना पार्ट था ये थ्योरेटिकल ज़्यादा था, एक एग्जाम्पल का पार्ट था। तो आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए करें, क्योंकि लाइक से क्या होता है हल्का सा मोटिवेशन मिलता है ना कि आपको पसंद आई है। नहीं पसंद आई तो आप मुझे मैसेज कर दीजिए कीजिए कि सर कुछ कुछ पॉइंट हमें समझ में नहीं आए, तो उसको इम्प्रूव करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो वीडियो देखने के लिए thank you.